तीसरी एडीशन वेले सितंबर 1905 आपने आप संबन्दी बंदगी नामे दियां पहलियां एडीशना ने मैनू अनेका बे घरज अते सच्चे पुर्शांदी नितरता दा सुभाग बक्षिया जे सुते जिन्नावी मान कीता जाए ओ थोड है इन आविचों बहुते मित्र मैनू मिले नहीं सिर्फ प्यार परियां चिठियां रहीं मेरी जान पछाण इस करके ओ थे बंदगी नामें दे आम पाठक मेरी शकल, मेरे लिबास, आदक संबन्दी बहुत गलत अंदाजे लौँ दे रहें देने कईयां दे ख्याल वेच मैं कोई पगवे कपड़यां वाला, लंबी ते सफेद दाड़ी वाला, बिरदत त्यत्यागी पुरश इस वास्ते बंदगी नामें दे इस एडीशन वेले, मैं आपनी तस्वीर छपवा रहें तांके पाठक मेरे संबन्दी सई अंदाजा ला सकन। ये फोटो मेरे जीवन समंदी कई गल्लां तां दस सकेगी पर कई गल्लां बिल्कुल नहीं दस सकेगी ये सलई मैं आपने पाठकां दी वाकफियत लही अपने आप समंदी कुछ जरूरी गल्लां भी परकाशत करन लगां। मैं कोई सादू संत महात्मा जां तार्मिक शकलो सूरत वाला बुड़ा ते त्यागी बंदा नहीं। साहिब जी दे पावन उपदेशान समझन ते कमाउन दी कोशिश करना। सिरी गुरू गरंद साहिब जी नो, सिरी गुरू गोविन सिंग साहिब जी माराजवलनों गुर्याई देन दा एक बहुत वड़ा स्यानप परिया फैसला समझना। जिस करके सिख कौम सदा एक मुठ ते एक जान रवेगी। गुरू साहिब दे इस फैसले अगे मैं सीश चुका ना, अते इस निश्चे दाहां के गुरू गरंद साहिब जी दी सिख्या, समझदार, निर्मान, ते मेंटी सिख लई, सच्चे अते पूरन गुरू वांग अगवाई कर दिये। पूरभी देश विच पैदा होन ना, ते पच्चमी विद्या पढ़न करके, पूरा बते पच्चम दियां सब चंगियां चीजां तो लाव उठाउन दी कोशिच विच रहिना, रेडियो सुनना, चंगियां फिल्मां वेखना, ते रोज सिरी गुरू गरंद साहिब जी दा पाठ अते रात नू उठके सिम्रन अभ्यास करना, बच्यां नू काल जावेच पढ़ना, नाले कारवेच सात संग लगा के परवार समेत की रुतन वेच जुड़दा हां, गुर्बानी दी सब तो वड़ी इज़त पूजा, इस दे उपदेशा नू समझन ते कमान वेच सम सिशभी करना, क्योंके मेरे पिता जी दाड़ी नू रंग देने, ते मेरे कोड़ों भी इस तरह करना आस रख देने, इस कारके मैं भी दाड़ी बनना, ते वसमा लाउना, ते जदों तक पिता जी दी खुशी ऐस विच है, ओधों तक इस तरहीं करन दा संग्ळब रखना, मेरे पिता जी दी बारली शकल पामे तार में का नई पर उना दा अंदरला जीवन पुवित्तरता सिद्क दे इलाही रंगन वेचे रंगया होया सचे सिखावर गा जीवन मेरे उते उना दा सादा निर्चल ते महान प्रसनल्टी दा इना प्रबाव है के दाड़ी समन्दी जां होर मर्यादा समन्दी उना नाल विचार करन दा मेरा ही या नहीं पैंदा जिते गुरुनानक देवजी दा सेखोन दा मैनो माने ओथे आप वरगे गुर्मुख पेता दा पुतर ओनते भी मैनो काफी माने एक होर गल जेड़ी मेरी तस्वीर पाठका नो नहीं दास सक दी ओ है मेरे मन दिया बस था बंदगी नामे वेच मेरे जीवन दा सिर्फ चंगा पासा ही नजर ओना है इस तो ये समझना के मेरे जीवन दा माड़ा जां कटिया पासा है ही नहीं बहुत बड़ी पूल लोएगी शिरी गुरु गरंद साहिब जी विखे जो गुर्शिखां दे लच्छन दसे ने उनना अनसार मैं बावजूद सिर्थ ओड़ कोशिश करन दे अजय भी बड़ा अपूरन से खां मेरियां कमजोरियां कई वार मेरियां अखां समने आके मैंनों बड़ा शर्मिदा कर दिया ने ते एक तार्मिक पुस्तक दे करता होन दी सारी खुशी खोके ले जा दिया ने पर सिम्रण अब्यास विच आपनी मवजूदा आत्मे का वस्तान वेख के मेरी निरास्ता दूरो जा दी अब्यास विच वेखना के करतार दी अंसोन करके मैं जो तहां चानन ते जिमें चानन दे समने हनेरे दी कोई हस्ती नहीं ना उंदी उसे तरह मेरे समने मेरियां कमजोरियां मेरियां उनताईयां दी कोई हस्ती नहीं जिमें चानन नो हनेरा दूर करन दे ले किसे खेचल करन दी लोड नहीं पैंदी उस देते सिर्फ परकाश उनना लिया नेरा आपे गुम हो जान दे इसे तरह कमजोरियां उते फते पाउन दी कोई कोशिश करन दी लोड नहीं रहें दी एते ओधों तक ने जदों तक मैं अपने सिम्रन अब्यास विच वेखी अपनी असलियत नूँ उस सिम्रन वाले अनन तों बाद पुल जान दा है इसलिए मैंनू अपनी अकमजोरियां तों शिर्मिन दा उन दी बदाए अपने सिम्रन अब्यास विच दिस दी अपनी असलियत मैंनू हरवे ले याद रखनी चाहिए जदों मेरी असलियत मैंनू हरवे ले याद रहन लगपई सितंबर उन्जमी एडीशन वेले अपरेल उन्जमी पुछवञजा इस किताब दी तीजी एडीशन वेले उनिसफमताली विच आपने आपसमन दी लिख द्यां में दश्याँ सी कि मिरे पिताजी दाड़ी रंग देने ते मिरे को नो इस त्रह करन दी आस रख देने इस करके मैं वस्मार लाओना इस तरह करन दन तीज़ा एवया के उनी सौ एक वन जाएविच पहला मेरे पिता जी ने मैंनू दाड़ी रंगणी बंद करन दी आगया देती ते कुछ देर बाद खुद भी दाड़ी रंगणी बंद कर देती पावे सिख काम दे तारमिक तबके विच दाड़ी रंगना बहुत बुरा समझा जाँ दे पर जिस उद्दारता ते विशाल देली नाल आतम साइंस लहर दे हजारा मेंब्रा ने ते होर सिख पबलिक ने मेरी इस कमजोरी ने चले आए ते वे क्यां डिट कीता है मैं उना दा दिलों तनवा दी हैं एक दो काले मित्राणे मैंनू चिठियां राई राज के गालां भी कडी हैं ते आपने दुन्यावी पिता दी गल्त गाल मनननू मेरा नाम वाफोन वाड़ा अपराद भी आख्या पर क्योंकि उनना दियां गालां ते फिटकारां दीता है विच भी कोई शुब चिंता जा मेरे सुधार दी छाशी इसलिए मैं उनना दावी तनवा दी आस है कि हुण ओए जान के खोशों अगे कि आसी दो में पिता पुतर दाड़ी नहीं रंग दे मेरे सुधकारियोंग पिता जी सिरीमान सरदार लेना सिंग जी दे आतम साइंस रसाले वेच अच्छा पर रहे लेख जिनना मित्राने पड़े ले ओ मेरे नाल सैमत ओणगे कि ऐसे महापुर्ष पिता दी खुशी लई मैनू इस्तरी करना चाहिएदा सिंग एक होर ख्याल वी मैनू दाड़ी रंगन लई मुनासब लगदा सिंग दरसल दाड़ी नू रंगन वाला काला रंग मेरी अंदर ली अपूरन तादा जहरा सबूत अते दिस दी निशानी सी मेरी शकल वेखद्या सार लोक मेरी अंदर ली अवस्थातों अंदाजा ला सक देशन पर होन आपना ठीक मुल पूआण लई मेरे पास ओ तरीका भी नहीं रहा एक गल जड़ी होन मैं लिखनों नहीं रह सकदा जो के बंदगी नामें दी पहली कदे भी ना चप सक दी जे उस वेले मैंनों दो औरतां दी वड़ी ते निताड़क मिल वरतन ना मिल दी देखो साड़ा परवार लहार ही कठा रहीं दा सी ते खान दान दा सारा पैसा मेरे पिता जी दे आत्वे सी जिन अनु उस वेले तरम नाल कोई दिल चस्पी नहीं सी दो तिन साल एक किताब ऐसे करके ना चप सकी एक दन मेरी हैरानी दी कोई हादना रही जदो मेरी वड़ी पैन सिरी मती चनन का और पते मेरी सुपतनी बीबी रवेल का और ने लोडीन दा रुपईया मेरे समने लिया के रखा देता ते आखिया असी आपने जेवर गिरवी राके सिर्फ ये दा प्रबंद कीता है और बंदगी नामा जरूर चप के रवेगा तो उसी कागस दा प्रबंद करू पिता जी तो चोरी चपाई लए पावें किताब लाओर दी बजाए अमरत सनो चपाई गई सी पर चपन मगरों आखर उसनो कारते लिए उना इसी पिता जी ने पता लगया असी ते पिता जी दियां चिडगा खाण लए तिया हरसां पर पिता जी ने सिर्फ उस सुने आरे दा नाम पता पुछके जीदे कोल गैने रखे सन उस तो गैने वापस ले आके पैंड जी अते रवेल का उर दे हवाले कर दे इस तरह आतम साइंस लहर द नी बजी हुण जाद आत्म साइंस लहर दे प्रेमियां वलों हर साड़ हजारां परशंसा पतर मेरी नजर विचों गुजर देने ता मैनू इना दोहां बीबियां दी वेले सिर कीती नितड़क साहे ता यादाओं दी और ता चाउन ता की नहीं कर सक दिया सत्मी आडेशन वेले जून 1905 पता नहीं क्यों आपनी आजकल दी फोटो वाल वेके मेरा दिल शांती ते सितकार नाड़ पर जांदे पामे फोटो अजे भी मैनू आपनी फोटो नहीं लग दी सन 1903 विच एक दिन बंगलावर विच जदो मैं अपनी लड़की देकार केसी शनान करके बेठा हुए ऐसा ता मेरी सुपतनी मेरी लड़की ते उसदा पती सारे जणे मेरे पास सुथकार नाड़ा के खड़ो गया जदो मैं पुछया ता आखन लगे साननू त्वाडी खुली दाड़ी बड़ी चंगी लग दी उन एसे तरह इरान देओ जदो मैं शीषे वेच वेख्या ता खुली दाड़ी नाल पामे मैं आपने आपनू होरी कोई समझदा सा पारे कोई होर मैंनू काफी चंगा लगा उस दिन अगस्त उन्नी सो त्रेठ तों मगरों भी जदों मैं शर्दा नाल अपने चेरणू शीषे वेच वेख्या ता अपनी पुराणी थांते किसे चंगे गुर्शिक दे दर्शनी मैंनू होई मेरी खुली दाड़ी ने मेरे दिल वेच अपने आप समन्दी खास जिम्मेवारी स्वै काबू ते सतकार दे जज़बे पैदाई नहीं कीते सगो कारबार में जिते भी जामा लोग की प्यार ते सतकार नाल मैंनू पेशाओ देने कलकते वेचे एक दुकान तो मैं कुछ खुरीदना सी पर उस वेले दुकान वेच गाकांदी बड़ी पीड सी दुकान वेच वड़के मैं एक पासे खलोके उडीकन लग पिया इने वेच दुकान वाले ने जदो मैंनू परों वेख के अपने वाल बुलाया ता मेरे अगे खड़े औरतां ते मरदाने सतकार वज़ों एक पासे होके मैंनू अगे जान दा मौका देता चीज खरीदन मगरों मुड़ी वार जदो मैं सारें दा तनवाद कीता ता सारें ने अगों मुस्करा के मैंनू नम्सकार कीती दरसल गुरसेख लई दाड़ी बनन ते दाड़ी खुली रखन वेच जेड़ा राज है न ओ दाड़ी खोड के रखन मगरों खुड़ दे एक जून उन्नीसापैंट तखत राजा सुब है जे तखत ये लाएक होई जिन्नी सच बचानेया सच राजे सेई एप उपत राजे ना आखियां दूजै पाहे दुख होई कीता क्या सालाही है जिस जान दे बिलम ना होई नेचल सचा एक है गुर्मुख बूजै सुने चल होई मेरे अंदरों हमेशा ही एक आवाज आउदी रही है बंदगी कार ना मिंजब बंदगी दे जरीये तुँ अपने अंदर लुकी पात्षाई हासल कर सकेंगा बड़ा लंबा समा में इस आवाज दी बिलकुल कोई परवार ना की थी कदे कदे हस के जवाब दे छड़ दसां पूखे पगतना की जए फिर किसे डूंगे समंदर विचों लेरां दी तरह ये आवाज लगातार आउनी शुरू गई बंदगी कर बिन हर पजन नहीं छुटका रहा आखर मैं इस आवाज दे अगे आपने सारे शंके रख देते मैं क्या मैं बंदगी क्यों करां अखा क्यों मीटां दुनिया बड़ी सोनी है इस विच सोने द्रिया, सोने पहाड, सोने असमान, सोने सितारे, सोने कार, सोने मितर, सोनिया सिजा, सब सोनिया चीज़ाने ए सुन के ए आवाज मदन पह गई ते मैं खुश होया कि शायद मैं इस आवाज नो सदा लई चुप करवा देता पर कुछ जेर पिछों फिर मेरे अंदरों ए आवाज होर जोर नाल आउन लग पई बंदगी कर तेरे गुरू ने चूट नहीं आख्या अवर का आज तेरे कितैना काम जाँ फिर जनम बिर्था जात रंग माया कै जाँ फिर जेमे सुखमनी साहवे चाख्या साथ ना चाला है बिन पजन बिख्या सगली छार जेडी दुनिया तेनू बड़ी सोणी नजरों दी है न ये असल वेच तेरा आपना सोचन दा टंग है सुख्ये काव पेख्ये सब सुख्या रोगी काई पाने सब रोगी जिस चीजनू कोई सोणी समझ दे ओ चीज उन्नू सोणी लगन लगबें दी दर्या तेनू सोणे लगदे न पर उस मानू जिस दे पुतर दी सने डुल्ले जांज दर्या तों पारों लगयां किसे दर्या दी पेटा हो चुकी होवे उसमानू एहा दर्या सप बरगा टेड़ा ते जैर प्रया लगदा होवेगा एई दर्या हर साल सेंकडे पिंडानू रोड के हजारां वसदे इंसानानू तबाद कर दे देने पहाड तेनू जोने लगदेने पर कांगडे दे पुचाल वेच चित्थे गया लोकां दे रिष्टदारानू पुचके वेग जिनना दी हनेरी दुनिया वेच ए पहाड जम दूत बणके नजरों देने तुम कहने है तारे बड़े सोने ने पर पुच किसे बिरहन दे दिल कोड़ों सितारयां दा टेमटि मौना उस दे विछोडे नू किस तना टिचरा कर दे दुनिया ना सोनी है ना कोजी है इसनु जिस निगाह ना विखो ओहो जी लग दी है इस वास्ते तेरी आपने निगाह विच ही सब ताकत है इस ताकत नू बार दी बजाए अंदर वाले पासे वर्थ के वेख तेरे सारे शंके दूरों जाणगे तेनू दुनिया दी असलियत समझा जाएगी तेनू मौदा डर्वी नहीं रहेगा तेरे अंदर लियां ताकता जग्णगियां जिना दे समने किसे दुनियावी ताकत दी कोई हस्ती नहीं रहेगी तू के नहीं पूखे पगदना कीजै पर असल विच बिना संतोख नहीं को राजय ही सच है मेरा विश्वासकार पोख नू नविरत करन दा सब तों वड़ा सादन पगती है असली बुख पेट पर यां नहीं हट दी मन पर यां हट दी क्योंके मन सब पुखा दा सों मैं मन नू संतोख होंदियां सब तृष्णामा नविरत हो जान गियां विखे ना गुरु जी ने बाणी विचाख्या नान के सचे नाम बिन किसे ना लथी पोख जां फिर सत्गुरु शिरीगुरु मरदाजी ने आखिया सत्गुरु मिले हैं मन संतोख है तां फिर तृष्णा पूख ना होए इस तना बाउत लंबे समय तक अंदरली आवाज नाल में टालम टोल करदा रहा कही वार इसनों चिडाउन वास्ते से विरुद शर्म ना कम कर दा रहा परिस्तियां अन्थक अपीलां बंद ना होई हैं आखर मैं तरम दी सच्चे अर्था वेच पडचोड शरू की थी मेरा मुड तो निश्चा सी के मैं सिखा दे कारजनम ले है मैंनु शंतिवी गुरु नानक दी सिख्यातों ही मिलेगी इस वास्ते मैं बाबेदा बू आखड़काणा शरू की था श्री गुरु गरंत साहिब जी दी बाणी पामें मेरी मात पाशा वेच लिखी होई है पर इस नू चंगी तना समझना जरा खेचल मंग दै विचारवान खोजी नू कई सर्चे शंके पैदाउं देने जिनन दूर करन वास्ते सिख्या वेच कोई तसल्ली बक्षपरबंद है नहीं गुर्बाणी दे नाम अभ्यासी थे बहुत ने पर पच्मी विद्या दे पड़े लिखे दिमागां दिया मुश्कलाणों नाओ खुद समझ देने नाओ दूर कर सक देने मैं कुदरती तावरते अंध विश्वासी नहीं है इस वास्ते जित्थे मैंनों गुरु ग्रंध साहिब जी विच्छों किसे गल दी समझ नहीं सीना होंदी मैं उगल समझ दे वास्ते गुरु दे चरणा मेंच दिलों अरदास करदा सां अते मन मेंच यकीन करदा सां के गुरद्वारे बिलकुल ठीक ने मेरी अकड होची है जड़ी अजे समझ नहीं सकती इस तरह सबर नाल उडीक कीते हैं मेरी हमेशा अगवाई हुंदी रही सिम्रन करके कई वार ऐसे सुपे सिद ही ख्याल आजान जीना नाल सल्हां परदे शंके 96 दूर हो जाने सन कई वार मेरी नजर विच वे यह हो जी यह किताबां तो यह हो जाए लेख लंग आए जान दे सन जिनान उपड़के मैं हैरान हो जान दा सन इस तरह जाबदा सी जिम्हें ओ मेरे शंक्यां दे जवाब विच ही लिखवाए गये ने इस तरह मेरे बहुत सारे सच्चे परम अते शक दूर हुंदे रहे पावे मैं शुरू तोई इस अंदर ली आवाज दी बड़ी बेप्रवाई करदा सो अते इस दे कैन अंसाहर मैं बहुत काटी चलिया फिर वी मेरी हैरानी दी गल सी के इस दे बावजूद ए आवाज मेरे कन्ना वेच गुंजणों ते मैंनू सिद्धे रस्ते वल लिजानों प्रेरनों कदे नहीं सी हट दी हुण मैंनू इस आवाज दी बड़ी कदर है मैं इस दा बहुत अनवा दी है ए आत्मा दी आवाज सब नो किसे ना किसे तरीके नाल जरूर टुंब दिये जगाउं दिये ते अपना अर्शी पैगाम सुनों दिये हर एक इन्सान अपनी अपनी आत्मिक अवस्था अनुसार इस आवाज नो पच्छान दै समझ दै ते दे तो फाइदा उठाउं दै इस आवाज दी प्रेरना नाल मैं बहुत सारी तार्मिक किताबां पढ़ियां कई महात्मा पास जाके मैं अपने शंके निवर्थ की थे अबियास दे जरीये आत्मिक असुलानु अजमाउन दा मैंनु शुरुतों इस शौक सी कई ऐसियां आत्मिक गुंजलाने जेडियां प्रतक तारते एक दूजे दे उल्ट दिस दियाने पर सिम्रन अबियास नाल समुची तनमपुस्त का पड़ दियां सचे गुर्मुखांदा संग करना ते उना दे उपदेशानों बंदगी दे जरीये परतक वेखना समझना ते अजमाउन दी कुशिश करनी ते नतीजा नोट कर लेना एह मेरा शौक सी पावे आज तक मैं संपूरण नहीं हो सकया ते अजेवी मैं बड़ी वार तरस योग हालते चुफास जाना मैं पोग बिलास दा शुकी नहीं पर इस्तरी जात दी खिच अते संदरता दे चालतों अजे तक मैं पूरी तना अजाद नहीं हो सकया इस कमजोरी ने मेरी बंदगी दे रस्ते विच बड़े विगन पाए ने फिर वी सिम्रन कमाई ने जेडी मेरी दुनिया विच तब्दीली लियां दी है अते नमे जीवन दा तजर्बा कराय है वो मेरा दिल ही जान दै मेरी इस नमी दुनिया वेच दुख है नहीं संताप जां कलपन नहीं पटकना पोख त्रिशना नहीं अनंद ही अनंद है शांती ही शांती है शरूर अते बेप्रवाही है इस अंदरली दुनिया वेच छेन पार रेंड दी बराबरी बारली दुनिया दे वड़े तों वड़े रासते पदारत भी नहीं कर सकते ओनादा मुकाबला सूरज ते टटैने दे चानन दे मुकाबले वाली गल्ले पावे कुद्रत ने जिस किर्पा अते द्रिया दिली नाल सच दी तलाश वच मेरी मदद की थी है उस दा बदला ते मैं किसे वी हालत वच नहीं दे सकदा पर फिर भी उस शुकर नो मैं इस किताब दे रहीं परगट करना चाना जिस नाल मेरा देल पर पूरे ते मेरा सिर हर वेले वाई गुरू दे चरना वेच नियो हैं रिदे शैद किसे लोड़ वंद रबदे प्यारे दी कोई गुझल खुल सके ते उस नो सच दी तलाश वच मदद मिल सके पच्मी ख्याला दे प्रभाव हेट नाजवान मदा प्रस्त ते नास तक हुंदे जा रहे ने जिनना नाल ना ते न्राज हो हैं कोई फायद है ते नाई बे फिकर जा बे प्रभाव होयां मुश्कल हाल होंदी है इस हालत नू ठीक करन दा सब तो चंगा तरीक है अपने प्याव दादे दे खजाने नू खोड के इना प्रामादे अगे रख देना सचाई दा उनना तरीकें वेच परचार होना चाहीद है जिनना नाल विद्वान तबके दे विचार अते दिमाग होते असर होई अज कल दे समय वेच किसे चीज दी लोड ते वड़े आई नू दुनिया ओदों तक मन वास्ते त्यार नहीं जदों तक जिन्दगी वेच उस साचदी खोज ते तरम दी लोड नू बड़ा बेफायदा समझन लग भई है इस वेच दुनिया दा उनना दोस नहीं जिनना तरम ते उनना दे परचार कांद है जिनना ने तरम दे असली रुहानी पाव आत्मिक पहलूनू ना खुद समझे ना कमाया ते ना दुनिया दे स मेरा यकीन है के तरम दी शही तर्जमाणी बंदे नू देवता दुनिया स्वर्ग बना सकते थे जव रुं तो तक टरमं दी गल्द तर्जमानी उन्दी रहेंगी गल्द व्याख्या उन्दी रहेंगी उधों तक बंदे शाइतान ती दुनिया मकारी बेर法ूतर बैयंसाफ समझ हीन खुद गर्ज ते छोटी द्रिष्टी वाले परचार कांद हैं मेरे ख्याल विच पच्छम ते पूर्ब दियां सारियां मुश्कलां दा पक्का इलाज तरम दी असली ते सची सिख्या विच तरम दे सई परचार नाल असी आपनी ते तरम दे गल्द परचारतों गाई दुनिया दी हालतनों सुदार के जमीन उते रह द्याओं यहां भी रभी हो लारे ले सकने हैं बंदगी करन दे बेश्चमार दुनियावी ते आत्मिक फाइदे ने जिस तरह के बंदगी करन नाल ए देल द्रिड ते दिमाग साफ हो जान दे ब्रीक तों ब्रीक विच चार करन दे भी काबल हो जाइदे हैं दुनियावी त्रक्की वास्ते दो में गलां बढ़ियां जरूरी ने ते सिर्फ एन वास्ते तरम दी अगवाई बढ़ी जरूरी हैं बंदगी करन नाल आधर्शक जिसमानी सेत हासल हो सक दिये सेत दियां हजारां न्यामतां दा असली स्वाद सिर्फ नाम जबन वालाई मान सकते हैं अब वल तां बंदगी करन वाले नो कोई बिमारी हो दी नहीं पर जे कदे कोई आवे भी तां खुद बखुद बगैर द्वाईयां दी मदद नाल जां काटतों काट द्वाईयां दी मदद नाली बंदगी दी दशा विच पाँच जान नाल बिमारी दूर हो जान दी है जिन्नी साच विसारया से दुखिये चले रोए अथ्वा दूख दर्द पर्म पाव नस्या करन हार नानक मन बस्या जाँ फिर रोग सोग सब दोख बिना सें जबत नाम मुरारी अथ्वा जो हर हर नाम ते आएं दे तेन जम नेड ना आवे ओ दूजे बिमार लोका नूँ अपनी रुहानी चू नाल राजी करन दे योग बन जान दे बंदगी करन नाल इस महावाग दी सचाई प्रतक नजरों दी सदा रहे कंचम सी काया रोग ना कम हूं प्यापे राब नाल जुड़या होया मनुख अपने आपनू बीमारियां तों हादसयां तों ते मौद दे डर तों रहत वेख दै ताती वाव न लगई पारब्रम शर्णाई चावगिर्द हमारे रामकार दुख लगए ना पाई बंदगी करन वाले दियां सब जरूरी ते आम लोड़ा दुन्यावी जा आत्मिक अपने आप पूरियां ओदिया रहिंदियाने एथों तक के उसनो मंगण दी लोडा नहीं रहिंदी हाथ अड़न दी आदत पुल जांदिये ते उस दी पोखते तृष्णा दूरो जांदियाने सद्ग्रु जी आखदेने तिसकी तृष्णा पुख सब उतरे जो हर हर नाम त्याव है बंदगी करन दे त्रीके नाल रब नाल एक होन दी जाच आजान दी ते इस तरह रब नाल एक होया रब दीयां सारियां ताकतां ते खूबियां बंदगी करन वालियां विच आजान दीयां बंदगी करन नाल आदमी नो ओखजाना लबद है जिस दी पाल विच सारी दुनियां जान दी चान ना जान दी होई पठक रही है जान बेजार ते बेबल हो रही है सद्ग्रु जी आखदेने गुजडा लदम लाल मत्य ही परगट थिया सोई सुहावा थान जित थै पिरिये नानिक जी तू उठिया फिर मेरे सद्ग्रु जी इस तरह समझाओ देने जान तू मेरे वल हैं ता क्या मुच्छंदा तोद सब किछ मैनों सौंपया जान तेरा बंदा लख मी तोट ना आवई खाये खर्च रहंदा लख चवरासी मेदनी सब सेव करंदा एह वैरी मित्तर सब कीतिया नै मंगय मंदा लेखा कोई ना पुच्छाई जान हार बखशंदा अनद भया सुह पाया मेल गोर गोविंदा सब भेक आज सवारे हैं जान तो दपावंदा की एफायदे काफी नहीं के एन आवास्ते उद्दम खोज जा मेनत कीती जावे की एन आनालों के ते कटिया ते ममूली चीजानों हासल करने यसी पूरा जोर पूरा वक्त ते सारा कुझ निचावर नहीं कर देंदे खुशियां ते सुखां दे परच्छामया वास्ते हैं हर रोज मारे मारे फिरने पर सची खुशी सदा दे सुख एथों दे ते अग्गों दे अटल अनांदनों हासल करन दा सनु ख्यार तक नहीं हो दा कि साड़ी हर पासे दी नाकामया भी निरास्ता ते परिशानी दा कारण साड़ी ताकल दी गल्द वरतों था नहीं हाँ नाम जपन वाड़ा बंदा सारे ब्रैमंडनों आपने प्यावदी चीज़ समझ दे ते सारवेच मालक बनके फिर दे दुनिया दियां सब शक्तियां उस दे नाल नाल चल दियां परतिय तुनिया ने क्योंके उस सारा कुछ दे पियाओ दी मलकिय तुनियां ने फिर उस दे जाके उसनों इस तर्थी में तेरी सिक्दारी दे अर्थ समझ विच आओंदे ने ते उस दी तबीयत पाथशाह वाली हो जान दी है क्योंके वो अपने पितारों पाथशाह दा पाथशा अथे अटल सुल्तान वेख दे है नाम जपन वाले पुर्शनों ऐसे आत्मिक गुर ऐसे फार्मुले याद हो जान दे ने जी दे नाल ओ करतार वायग्रुनों हरवेले अपने कोड रख सकते जित्थे जावे वायग्रु अंदे नाल रहें दे त्यों मैसूस करदे करबाहर तेरा प्रवासा तुँ जन के हैं संग हरवायग्रु दे ताकत नाल अभ्यासी व्यक्ति पहलों अपनिया मंदिया वासनावानूं जित्थे मननू जित्थे परकिर्ती जा मटीरियल नू जित्थे फिर दुनियां दा मालक बन दे ते सारे ब्रैमंड नू अपनी मर्जी वेच अपने हुकम अनशार चलदा होया व कौई चीज जितने वाळी ना रवे तां अपने पिता दे चरना वेच अपनी कुशी नाार अपनी मर्जी अनसार समाबे। पुतडर दें पितावेच समाबद अर्थ पिता दा रूप हो जाने जित थे पिता पुत्र वेच पेद नहीं रही दा इस तरह लग दा जिमें पुत्र ते कदे है यह नहीं सी पिता ही पिता सी अते पुत्र सिर्फ पिता दा एक कौतक ही सी जिस अवस्ता वेच पगत कभी राख देने अब तो जाये चड़े सिंगासन मिल है सारंग पानी राम कबीरा एक भै है कोई ना सका है पिछानी इन उचियां वस्तामा मेंच पहुंचना सचे खोजी वास्ते कोई मुश्कल गल नहीं इस सब सचे आत्मिक मुनारे गुर्मुखा गुर्सिका वास्ते बनाए गाये ने तांके वे ना मुनारे मेंच बैके रबी नजर नाल सारे संसारवल तक सकन हरे एक गुर्मुख प्यारे दा इन उचियां आत्मिक अवस्तामा ते उनाई आके जिनना एक पुतर नो आपने बाप दी जाएदाद ते हक होंदे पिता पुतर दियां चीजां कोई बंडियां हो या नहीं दिया गुर्मुखो इस पासे वाल सच्चे दिल नाल एक कदम उठा के वेखो स्रिष्टी पार दियां सूखम ताकतां तौनों किस तरह मदद करन वास्ते दाउड दियां कि मैं करतार तैनों मिलन लई आपनी मेवलतादा प्रिग्टावा करदा नेक नीती नाल निमानाओ के बंदगी कार हंबला मार ते पाई गुर्दास दे कथन दी सच्चाई प्रता के वेख चर्ण शर्ण गुर एक पैंडा जाए चल सत्गुर कोट पैंडा अगय होए लेत है इस किताब विच मेरे आत्मिक तजर्बे लिखे होए ने हो सकत है किसे होर गुर्मक नाम अब्यासी दे आत्मिक तजर्बे नाल ए लिखत पूरी तरह सैमत ना होए इन आविच कोई गल्ती ना होनदा कोई दावा नहीं सगों सिर्फ गुर्षिक्षां विच साचदी खोज दा उत्षा पैदा करने ते इस खोज विच पैह होए सुबा गे हम सफर गुर्षिक्षां दा होसला वदाउने आत्मिक खोज विच सारे परमते सारे शंके उपजने जरूरी ने जदों ताके शंके साफना ओजान आत्मेक त्रक्की रुकी रेंदी शंके दूर करन वास्ते संत जना महापुर्शा महात्मावां दा मेल ते ओना दी परशनता वी बड़ी ज़रूरी है पर आज कल दे समय वेच सचे नाम अभ्यासी जो गुरू नानक दे नुकता निगातों आप जानों होन ते दूजयानों खास करके पंच्मी विद्या पड़े लिख्यानों मदद देन दे योग होन ए मिलने कोई सौखा कम नहीं इस किताब विच इस मुश्कल नों किसे हाद तक दूर करन दा यतन कीता गया बहुत सारे गुर्मों का दा ख्याल है कि आत्मिक ग्यान जा आपने आत्मिक तजर्बे आम लोकानों दसने नहीं चाहिए दे क्योंके पहली गल आम लोक आत्मिक सचाई नों समझन दे योग नीम दे ते कई वार बजाये फायदे दे नुकसान उठा लें देने दूसरा आत्मिक ग्यान बड़ी दुड़ाब चीज है ते इसनों सस्ता नहीं करना चाहिए ते तीसरा आपने तजर्बे दसन नाल मानता होन लग पैं दिये ते हंकार हो जांदे चौथा आत्मिक दात वंडियां आपने आप विच उनताई ते कमजोरी आजांदी मैं इना सारियां गलाणू चंगी तना विचारे ते इस नतीजे ते पहुंचियां के पहली गल आत्मिक सचाई दसने वेच किसे हालते वेच भी किसे दा कोई नुकसान नहीं हुंदा शिरीगुरु ग्रंद साहिब जी वेच सचाई दा बड़े सपष्ट अते जोरदार अखरावेच परचार कीता गया हरेक सिख दा इस परचार नू आम लोकां तक पुचाना फरज है नंबर दो बेशक आत्मिक सचाई बड़ी दुड़ाब चीजे पर इसनू अपनी च्छाती वेच बंद रखन नाल आते खुला प्रचार ना करन नाल अज आत्मिक खोज ते आत्मिक खोजी अलोप हो रहे कई लोग आत्मिक ख्यान नों बड़ी बे लोड़ी ते विल यादे कम करन वाड़ी गल समझ देने हलांके कोई वक्त सी कि आत्मिक ख्यान तों बिना इनसान दुनिया दे किसे कारवे आर्दे लायक नहीं सी समझ जा जानदा आत्मिक ग्यान विद्यादा अत जरूरी हिस्सा गिन्या जान्दाशी जैसी नियत तैसी मुराद हुँदी है जेडा बंदा नेक नीती नाल स्रबत दे पड़े वास्ते अपने तजर्बे पेश करदाए उसनू ते फाला हमेशा पलाई दी शकल विच मिलदाए कदे हंकार नी पैदा हुँदा आदमीं दी मानता कई हालता विच उसनू सगो नर्मान बना देंदी सचे गुर्शेख दी निगाविच सिखी दे रुत्बे नालों दुनिया दे दिते सब रुत्बे मान ते खिताब छोटे ते ममूली हुँदे ने नमबर चार आतमेक दात वंडियां कटदी नहीं हुँदी एथे वी नियत ते मुराद वाड़ा असूली कम गरदे जिस ख्याल नाल आतमेक परचार कीता जाए उस दा वैसा ही फाल निकल दे कदे मैं लोक छेपके पजन करनू बड़ा चंगा समझदा सा ते पहले आवस्थामावेच वैसे अभ्यासी नू इस तरह ही करना चाहिए थे मैंनू सिम्रना ब्यास दा शाओक आपने दादी जी दे सत सांगतों शुरू है वी पची साल मैं बड़ा लोक छेपके सिम्रना ब्यास कीता है आपने रिशेदारां इस तरी अते बाल बचयानू ते दोस्तानू भी पतानी लगन देता हदी रात नू जागन ते स्वेर सार स जान दी आदतनाल आपनी खोज नू मैं काफी हद तक गुपत रख सकया पर किसे खास वकतों बाद आपने आत्मिक तजर्बयानू गुपत रखना मैं खुदगर्शी समझना आपनी खोज ते आपने दी जीवन तजर्बयनू दुनिया दी सेवा विच पेश्ट करना कुल मैडम डी स्टील दे कथन अन्सार सर्च फार ट्रुथ इस दी नोबलेस्ट अकुपेशन आफ ए मैन एंड इस पबलिस्टी इस ड्यूटी पाव सचाई दी खोज ते उस दा परचार इंसान दा परमतर्म होना चाहिए है इस किताब इच मैं अपने तजर्बे बगैर किसे संकोच दे ते बगैर किसे वदे काटे दे बिलकुल आम अखरा मिच बियान करन दे यतन कीता है इस तरह करन नाल मैं आत्मिक द्रिष्टीतों गरीब जांक कमजोर नहीं होया सगों मेरा बहुत पढ़ा होया है मेरे कई ख्याल इस किताब दे लिखन नाल साफ ते द्रड हो गए जिवें इस खूँ विचों जिनना पाणी कडिये और नहीं ताजा पाणी हो राजान दे आत्मिक कमाई वंडियां थोड़ी नहीं उदी सगों हो रवद दिये ते इस तरह होना भी चाहिए दे एओ खजान ने जिस दे बारे विच क्या गया है खावें खर्चें रल मिल पाई तोट ना आवें वद दो जाई कहो नानक जिस मस्तक लेख लिखाए सो एथ खजाने लयार लाए एक जून उन्नी सौ सेंटी कर बंदे तूं बंदगी जिचर कट मैं साह बंदगी नामा पाव सच दी प्राप्ती दे साधन सिख सिख दा असली मतलब सिखन दा अविलाशी सच दा खोजी जा ग्यान दा मुतलाशी हुंद सच दी तलाश सिख दे जीवन दा आधार अते आधरश है एश्रीर ते श्रीर दियां सब खेड़ां खेड़दा हुया माया विच लंगदा दसानमा दी कमाई करदा ग्रिस्ती दे सारे फरजने बाउंदा बाल बचे इस्तरी माम पिता रिष्टेदारां दोस्तां काम जा मुलक दे दुनियां दी सेवा कर दिया हुयां अपने ख्याल विच इन सारे तों वकरा रहीं दे दुनियां दे सब स्वालानों हल करदा हुया अपने समने अपनी असलियत दी पच्छान दे स्वालनों ही सब तों खास समझ दे ते उसनों जिन्दगी दे राज नो समझन दी खाहश जिन्दगी दे किसे हिसे विच भी चैन नहीं लेन देंदी उसनों आपनी काम्याबी ते पूरा विश्वास उन्दै इस वास्ते ओ उत्शा आते दर्ड़ता दा रूप बनके रहीं दे सिख ते हार दुनिया दी कोई खिच कोई लालच कोई रुकावट सिख दे जमंदरू खोद दे सुबानू दबा नहीं सकदी ओ माया तों पाप तों इन्सानी कमजोरियां तों कईवार हार खा सकदे बुरी तना हार सकदे परवय ना तो जित्या नहीं जा सकदा उसनों सुबाव की पता हुन दे के रसा कशी वेच कश्मकश वेच लडाई वेच जित ओसे तिरदी हुन दिये जड़ी अखीर वेच जित्या इस करके ओ मुश्कलानू हमेशा हाथी दी तरा पैरा एठल लिताड़ दे आपनी खोद दी तों वेच आपनी आखरी जित दे यकीन दी तसल्ली वेच आपने रस्ते ते अडोल तुरी जान दे पोदे पैरा वेच कंडे चुब सकदे ने जखमी कर सकदे ने पर उसनों अग तुरन तों रोक नहीं सकदे ओ इस रस्ते वेच डिग सकदे हड़ गुड़े तुडवा सकदे पर उस दी नजर हमेशा हुची रही दिये जिसकार के ओ डिगदा टैंदा ओठदा कपड़े चाड़दा ते आपने सफर नू काइम रखदे ते आपनी खोज भी जारी रखद शेख दा निश्चा शेख नू गुरुनानक ते ओन्ना प्रोसा हुंदे जिन्ना बचे नू माँँटे उसनू यकीन है के गुरुनानक देवजी दी उंगली फड़के ओ एस दुनिया दे मिल्ले वेच पीड पाड वेच रोले गौले वेच कदे गवाच नहीं सकदा वो अपने गुरुदेव दे बचना वीच पूरन विश्वास रख़दै, गुरुबानीनू सच समझ दै पर अपने विश्वासनू अंध विश्वास नहीं बनन देंदा तो गुरु दे हर बचन नू स्याना ते होण हार विद्यार्थी होण दी तरा पूरे ताउर ते समझन दी कोशिश करदा है तो उसनू पता हुं दै के जदों ताक समझ ठीक ना होवे ग्यान प्रापत ना होवे इंसान दे करम ठीक ताउर ते दुरस्त नहीं हो सकदे अटल मनदाव यावी ओनानो समझन दी वर्तों वेच ल्याउन दी ते अजमाईश दी कसावटी ते लाके विखन दी दलेरी रख दै सिख दा सबर सिख नू ये भी पता हुं दै के जिस चीज दी ओ खोज करनी चां दै ओ दुनिया दिया सब खोजां तो मुश्कल खोजां काड़ी ते जल्द बाजी नाल कामनी चलना इसलिए उस दा सबर पहाड वर्गा द्रिड ते गंबीर हुं दै उस वेच इंतजार करन दी पूरी शक्ती हुं दी ओ जित्थे आपने गुरुदेव दे बचनानू नहीं समझदा होते ठैर जान दै हाथ जोड के निर्मानों के हाडे पाके पुबा मार के समझद वास्ते रोश्नी वास्ते ते रहनुमाई वास्ते अरदास कर दै ते संतोख नाल आपनी अरदास दा पाल उडीक दै जो रोश्नी आउनी है वाई गुरु दे कर विच किसे गल्दा काटा नहीं पर हर एक पुर्षन उस दे हाला दे मताबक जाएज जरूरत अन्सार दाता मिल दियां इस वास्ते सिक सचे आश्का वांग इंतजार दी ताकत रख दै हाफिज शिराजी दे कथन अन्सार रोजे बरसी बावसल हाफिज गर ताकते इंतजार दारी वो जान दै कि उसने मनुकतों देवता बनने ते एना दोहा हालता मिच जेड़ा जमीन अस्मान दा फासल है वो उसने ही तै करने ते एह तबदीले एक दोधना वेचे नहीं उन्दी एक आम ते जीवन पार वेच भी सिरे चड़ जावे तां खुश किसमती है इस वास्ते उत्ती रजते प्रोसे नू आपने सफर दे पक्के साथ ही बनाई रखते है सिक सच्चा सिपाई है इसले यो नाकाम्याबियां तो कप्राओधा नहीं बढ़के मुकाबला करके उन्हानू जित दे खंडे दा अम्रे तोसनू सई अर्था मेंच पूरा सिपाई बना दे शस्तर फड़के चूठ जुलम बेन साफी ना लड़न दी भी समरता रखते अथे आपने मन नाल मन दियां कमजोरियां तो पैदा होईयां अनेका मुसीबता नाल भी अठे पैर जुट्या रहीं दे पापां दियां मूनियां फौजानू कटदा टुकडे टुकडे करदा पैरां हेठल ताड़दा अग्गे तुड़े आजांदे शेख दा मन रणपुमी हुंदे जिस विच वो अपने पुराणे सदियां दे बने होए मनुखी सुबान आल हरवे ले युद करदे ते हरवे ले खटा पटी रखदे सिख वास्ते निडारोओना हिमती ओणा सच वास्ते सब कुझ कुरबान करने त्यारोणा बहुत जरूरी सच सब कुझ दी कुरबान न TVs मंगदा क्योंकि जिथे सच वो पोछ आ ते होर कुझ रह यह नहीं सकदा सिख दा आदर्ष शेख वास्ते अम्रित शेकना, रैत रखने, गुर्बानी पड़ने, कीर्तन करना सुनना सब कुझ जरूरी है पर शेखनों भी पतावना चाहिद है के सब कुझ जरीए ने मक्सद नई पौडियाने छात नई, सफर है मन्जल टाई शेक दी असली रीज ते तृष्णा वाइगुरूदे दर्शन, वाइगुरूदे समझ, वाइगुरू वेचे लीनता, ते वाइगुरू रूप होके वाइगुरू वेचे समा जाना जिस पुर्शनों आपने मनुरत दा मकसद दा निशाने दा सावत और ते पता हुए ओ निश्चे ही कदे ना कदे हो थे अपड़ पैंदे मैं पहलों पहल इतियास पढ़ना शहीदियां सुनियां सिखी समझदा सा ते गुर्बाणी पढ़न वाले नामा वियासियानों मखावल करदा सा पर जिमें जिमें मैंनों होशांदी गई मैं ते आसनालों वदेरे रास गुर्बाणी वेच मानना शुरू कीता कीरतन सुनन पाठ करन गुर्बारे जाके मथा टेकन जां कारशरी गुरू ग्रंद साब दे रोजाना दर्शन करन वेच मेरी बड़ी तसल्ली हुंदी सी पर मेरी पूरी तसल्ली ये थे भी नहीं सी होई मेरी आत्मा इस सब कुज नू कबूल करन मगरों वी त्रिपत्य परसंद नहीं सी हुंदी पुखी रहिंदी सी मेरी आत्मा कोई अटल सोख पाड़ दी सी जेडा सोख आद मद जो अंत निवा है सो साजन मेरा मनचा है हरकी प्रीत सदा संग चल ले दयाड पुर्ख पूरण प्रत पल ले रहाओ बिनसत नहीं छोड ना जाए जैं पेखांतें रया समाए सुन्दर सुगड चतुर जीदाता पाई पूत पिता प्रभमाता जीवन प्राण अधार मेरी रास प्रीत लाई कर रिदय निवास माया सिल्क काटी गोपाल कर अपना लीनो नदर निहाल सिमर सिमर काटे सवरोग चरन त्यान सर्व सुभपोग पूरण पुरख नवतान नित बल्ला हर अंतर बाहर संग रखवाला काउनान का हार हार पद चीन सर्वस नाम पगद काउदीन महफर गुरबाणी दा पाठ किसे होर तरीके अन्सार करना शुरू की था पांज सत वार गुरु गरंद साहिब जी दा पाठ प्यार नाल समझ समझ के करन तो बाद मैनो गुरु गुरंद साहब जी विचों खास करके दसियां उयां दो चीजां लबियां एक वाई गुरु ते दूसरा उस दी प्राप्ती दा सादन वाई गुरु दा नाम मैं नहीं कह सकदा के कोई सौखा कम सी असान रस्ता सी पर इस दे रस्ते जोब शान्ती खुशी ते अनंद मैंनू मिलेने उनना दे मुकाबले विच मैं आपनी सारी मेनुत सारी कालणा सारी कोशिश ममूली समझना मैंनू ते जिमें कौड़ी बदले हीरा मिल गया है जदो मैं दुनियां दे लोकानू ममूली ते आलजी मायक सुखा वास्ते एन्नी कालणा कालदियां वेखना ता अपने आपनू और ना दे मुकाबले विच ममूली कोशिश दे बदले एड़ी वड मुली दात मिलन ते अपने तन पाग समझना गुर्बानी गोडी महला पंजवां गुर्पूरे मेरी पैज रखाई गुर्पूरे बचन त्यायो मुहे नाओं गुर्परसाद मुहे मिलेा थाओं रहाओ गुर्पूरे बचन सुन रसनव खानी गुर्किरपाते अमृत मेरी बानी गुर्के बचन मिटिया मेरा आप गुर्की दयाते मेरा वड़ परताप गुर्के बचन मिटिया मेरा परहम गुर्के बचन पेखियो सब ब्रहम गुर्के बचन कीनो राज जोग गुर्के संग तर्या सब लोग गुर्के बचन मेरे कारज सिद गुर्के बचन पाया नाओ निद जिन जिन कीनी मेरे गुर्की असातिस की कटिया जम की फसा गुर्के बचन जागया मेरा करम नानक गुर पेटिया पार ब्रम गुर्बानी दा रुत्बा गुरू दे बचन सिख्या उपदेश गुरू हुंदेने गुरू दा सरीर गुरू नहीं हुंदा गुरू दे सरीर दी उचता पवित्तर ता ते सतकार इस वास्ते हुंदे के उस विचों गुरू दे बचन गुरू दे उपदेश निकल देने जो मनुखतों देवता बना देन दी शक्ती रख देन गुरु गुरंद साहिब इच दर्जमानी सिरी गुरु नानक देव जी अते होर गुरुआं पगतां दे बचन जाउपदेश ने उन्ना दी आत्मा दे दर्शन ने ये उन्ना दी स्पिरट है उन्ना दे जीवन द अत्जर्ब है इस तरह स्री गुरु गुरंद साहिब जी गुरुआं दी देही तों किसे हालत विच भी काट सतकार योग नहीं बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अम्रित सारे अत्वा सत्गुर बचन बचन है सत्गुर पाधर मुक्त जनावेगो गुरु बाणी दी मैमा बचन कैन वाले बंदे दे मन दी जेड़ी अवस्था हो वे ना बचन सुनन वाले दे मन दी ओहा अवस्था हो जान दी है जिस अवस्था तों बचन निकले सुनन वाले दे मन दी ओ अवस्था बन जान दी बचने का ताकत है जदू है गुर्बाणी क्योंके गुरू साहबान दे मन दी ओस उच अवस्था विचों पैदा होई जिते हौमेदा नास दे ब्रमदा प्रकाश हुन दे जिते हैं इन्सान खतम हो जान दे ते सिर्फ रब ही रब रह जान दे इस वास्ते गुर्बाणी पढ़न सुनन नाल मान अस्थूल मंडला तो निकल के सूखम आतमिक मंडल वेच पाउन जान दे ते द्रगादे चल कारे वेह दे एक गल सोडाने सच तुर्की बाणी आई तिन सगली चिंत मिटाई अथवा गुरु रामदास जी आख देन सत्गुर्की बाणी सत्थ कर जानाउं गुर्शिखो हार करता आप मुहों कढ़ाए जिस निर्वैर ते निर्पैया अस्थान ब्रह्मतों गुर्बाणी पैदा होईए एस सुनन जां पढ़न वाले नों उसे अस्थान वेच पुचाशक दीए एई कारण है के गुर्बाणी नों मन्टिका के पढ़ेया जां सुनेया मन शांत निर्वैर ते निर्पैय हो जांद है गुर्बाणी मन्दियां सब बीमारियां दा इलाज है जिस तरह मेटीरिया मेडिका वेच श्रीर्वैं सब बीमारियां दा जिकरते इलाज हो जांद है उसे तरह स्रीगरु गरंद साहिब जी वेच मन्दियां सब बीमारियां दा जिकरते इलाज मजूद है इसे करके मन दी हर भी मारी दा रोगी शिरीगुरु ग्रंत साहब जी दे पाठतों संती हासल कर दे गुर्बाणी सब अवस्थावां दे पुर्शां दी अगवाई कर दी गुर्बाणी नू गुरु रूप समझ के पढ़न वाड़ा जिस अवस्थादा पुरुश होवेगा उसनू उसे अवस्थादे इशारे समझ पैंदेने ते आपने वाल खिच देने जिवें जिवें इंसान दी अवस्था बदल दी जावे गुर्बाणी एक सचे अवस्थाद वांग उस दी रहनु माई भी बदल देने फिर ओहा शबद मन ते चोट कर देने प्रेर देने जिनना दी मननू लोड दी इससे करके गुर्बाणी दे जिनने पाठ करी जाओ नमी समझ नमे अर्थ नमिया वीचारां पैदा होंदी आने ते जदों तक इन्साहन पूरण वस्था वेचे नाम पाउंजावे गुर्बाणी राही उस दी एसे तरह रहनु माई हुंदी चली जाँदी आपनी आत्मे का वस्था लबणी हार आदमी दी आत्मे का वस्था इको जाई नहीं हुंदी सिरी गुर्बाणी गुर्बाणी जी वेचे सब तरह दी आत्मे का वस्था वास्थे रहनुमाई है हिदायता ने आम गुर्ब सिखा नो दिक्कत एओंदी है कि ओ सिरी गुरु ग्रंद साहिब जी विच्चों किस किसम दे वाका नू आपनी अवस्था दे अनकूल ते आपनी आत्मिक उनती ले जरूरी समझन। इस दिक्कत नू दूर करन दा जड़ा त्रीका मैं सफलता नाल वरतिया ओ एसी कि जिस किसम दे वाक मैंनू चंगीतना समझ पहीं दे सान। ते जिस किसम दे वाक मैं बाउत पसंद करदा सां। ओ वाक ज़ा उनना वेच दसियां हिदायता अपनी आत्मिक उनती ले मैं जरूरी समझ दा सां। जिमें कईयानू वैराग दे शबद, कईयानू निर्मानता ते बेंती ते शबद, कईयानू पगती ते नामक माई वाले शबद, ते कईयानू ग्यान दे शबद बड़े चंगे लगदेने। जहां इको बंदे नू आपनी खोज दे दोरान कदे वैराग, कदे निर्मानता, जहां अर्दास वाले, ते कदे पगती जहां सिम्रंक माई वाले, कदे ग्यान वाले शब्द चंगे लगदेने, ते दिल ते बाउत असर करदेने। इस दा कारण एंदे है, के वक्ष वक्री आत्मेक अवस्थानू वक्ष वक्री अगवाई दी लोड़न दी, ते गुर्बानी दे उसे अवस्था दे शब्द मन ते ज्यादा असर करदेने, जिस अवस्था दा अभ्यासी जां गुर्मुख उस वेले ओ आप हुंदे है। गुर्मानी वेच स्वेविरो दी ख्याल। सो तुद जन्त मिलास, जां जापताप नेम सोच संजम नाहीं इन विदे छुटकार। परताखता औरते दोमे उपदेश सेल्फ कंट्राडिक्टरी पाव स्वेविरो दी लग देने। पहला उदम करन दी प्रेरने, कोशिश करके वायगरूनू मिलन दी प्रेरने। ते फिर आखदेने कोशिश नाल, हीले नाल, जापताप नाल, पाठ नाल वायगरून नहीं मिलदा। वायगरूनू सिर्फोई मिल सकते जिस उते उस दी आपनी मेरोवे। ते जिस दा हाथ फाड़के वापने वाल खिचे, ते हनेरे खूतों कड लवे। इस तरह दे कई शबद स्वै विरोधी लग देने। पर असल विच ये एक दूजे दे उल्ट नहीं हुंदे। वखो वखरी अवस्था दे इंसानना वास्ते वखो वखरे इशारे हुंदेने। उद्धम ते हुकम। बंदगी हमेशा उद्धम कोशिश ते यतननाल शुरूं दिये। पर जदों अभ्यासी विच अनपावदियाक खुल दिये ना। फिर उस नुँँ पता लग दे के उस दे हार उद्धम विच हार यतन विच अकाल पुरुदी इच्छा शी। वो आपनी पिशली सारी जिंदगी नुँ मवजूदा जिंदगी दी नी अते त्यारी वेख दे। उस दे ख्याल विच बड़ी तबदीली आउनी शुरू हो जान दी। उस सार दी हार कटना नुँ जिंदगी दे हार पहलो नुँ नवे द्रिश्टी को नाड़ विचारना शुरू कर दे। इस तरह होना भी जरूरी चाहिए दे। एक ममूली इंसान तों देवता सिर्फ ख्याला दी तबदीली नाड़ी बन सकी दे। एक महातमा ते मूरख आदमी वेचे सिर्फ ख्यालन दाई फरकुंद है। गुर्बानी दी समझ वास्ते सबर दी कोशिश बहुत जरूरी ने। खोजी नूँ सिख नूँ जित्थे गुर्बानी दी समझ ना आवे। ओथे कबरा के खोज नहीं छड़ देनी चाहिए। बढ़के निर्मान होके समझ वास्ते प्रार्थन करनी चाहिए। सबर दे संतोख दा जिन्ना मुल आत्मिक खोज विच मिल दाई। दुनिया दिया हो और खोजा विच इस तरह नहीं उदाई। सबर एक ताकत है, हड़ दा वेग है, जिसनु कोई आवकड रोक नहीं सक दी। सबर संतोख ना लुड़ी कियां, ते खोज दी तोन कायम रख देयां। गुरू रूप गुर्बानी विचों हर सच्चे शंके दी नुविर्थी हो जां दिये। गुर्बानी सब इच्चा मां पूरण करनवाली है। गुर्बानी विद्वानानू विद्यादा सागर, ग्यानियानू ग्यान दा पंडार, पगतनू पगती दा खजाना, दुनियां दे दिवानेनू शांती दा चश्मा जाप दी है। त्यागी सन्यासी महात्मा जंगलां विच राजे माराजे तखतां थे, दुनियादार दुनियावी खेडां खेड़ दे, हर किसम दे, हर उमर दे, हर आत्मे का वस्था दे लोग, बढ़के चोर यार डाकू ठग सब गुर्बानी अगे सिर चुकां दे ने, ते अपनी हालत मताबक इस तों लाब उठां दे, विखे जांदे ने, गुर्बानी दी मैमा इसली अपरम पार है, क्योंके इस दी उत्पती दा सुमा अपरम पार है, इस सच तों निकली है, सच दा रूप है, ते आपनी छो नाल इंसाननों सच वाल प्रेर दी है, ते सच दा रूप गुर्बानी दे दुन्यावी ते आत्मिक लाब, गुर्बानी आरजी तारते भी ते पके तारते भी बड़ी शांती दें दी, इनसान नों दुनिया दारी दिया, रोजाना आउकणा साफ करने विच मदद दें दी, होंसला वदाउं दी, पेठ ठोक दी, ते नालो नाल जूठे ते ममूली सुखावलो उपराम करके उस दे समने आत्मिक खजाने खोड़ दिये, पात्षाहां दे पात्षाह अकाल पुरुखनाल जान पजान कराऊं दिये, ते आत्मिक मंदला में चरैन दे योग बनाँ दिये, ना पढ़न नालों, गुर्बानी बगैर समझे प उस दी उपमा कथन तो बाहर है, गुर्बानी पढ़न दा अस मतलब ही ए है, गुर्बानी पढ़न वेले मन दी हालत, गुर्बानी पढ़न वेले मन बच्चे वांग निर्चल, साफ, सिदकी, ते प्यार पर्या होना चाईद है, शिरी गुरु ग्रंद साहिब जीनु पितास मान समझ के, उस तो कोई उपदेश हासल करन दी इच्छा नाल उस दी शर्ण विच ओना चाईद है, अदब नाल बैना, प्रेम नाल पाठ करना चाईद है, चेते रखना, इस तरह करना बोत प्रस्ती नहीं, जदों तक मन लगे पाठ करना चाईद है, पामें एकपन, पामें बाउता, पाठ करन वेले अपने आपनू किसे पूरन पुर्ख दी हजूरी वेच बैठया मैसूस करना चाईद है, इस तरह सिरी गुरु ग्रंद साहिब जी दी ताव्या बैठया मैनू अत मुश्कल दे समय वी सिरी गुरु पामें ए अवस्था मेरी बेबलता दा, जा मेरे विश्वास दाई नितीजा क्यों ना हुए, फिर भी हिंदे विच मैनू बड़ा स्वादा हुदा सी, इस तरह माने हुए आनांद दी चलक सुफने विच पोगे, राज दी तरह रह रह के मैनू यादा हुदी, प्यासे हिर पामें ओ द्रिश उस दा पुलेखा जा मन दा संकड़ा पी क्यों ना हुए, उस दी उस वेले खुशी दी कोई हाद नहीं रह दी, उस दे चाड़ा मारन, उस दे दोड के पानी वल चुकनतों, उस दे मन दी खुशी पर पूर हालत जाहर हुदी, इस विच कोई शक नहीं, अब्यासीदा अधरश हमेशा उच्चा हुंदा चला दांदे, पर मनजल अग्गे तों अग्गे लम्मी उन्दी जांदी, पर रस्ते विच थकान ते बेबलता दे समय कि ते ठंडियां च्छामा मिच बैके कीता अराम वी पुल दा नहीं, मन ते गुर्बाणी दा असर, अपने मननू गुर्बाणी दे मगर चलोना चाहिदे है, गुर्बाणी दी रंगन मनू ते चड़न देनी चाहिदी, मन विच्छों आपनियां सब ख्यालां वीचारां रामानों कड़के मन शुद ते साफ करके गुर्बानी दे ख्याल मन ते असर करन देने चाहिए देहन इस तरह दिल ते दिमाग साफ करके पाठ कीते हैं गुर्मत दी रंगन मन ते छेती चड़ जांदी आतमे के त्रकी दी रफ्तार तेज रहें दी गुर्बानी दा नुक्ता निगा छेती समझ विचाओं दे इस तरह गुर्बानी पढ़न वाला गुर्बानी दियां अखा विचों संसार दी खेड वेखन लग पैंदे हार चीज उसनु आपनी असल हालते विच दिस्सन लग पेंदी गुर्बानी दी जारा जहूर कड़ा उपर लिखे त्रीकया नाल पाठ कीतियां श्री गुरू ग्रंद साहिब जी दी इस मटीरियलिस्टिक दुनिया दे विच वी जारा जहूर कड़ा विखी जा सकती है सचे खोजी नू सच दी पाल वेच परम पैदा होने जरूरी ने एक कोई माड़ी जा शरम दी गल नहीं बढ़के कुदरती ते कई हालता वेच बहुत जरूरी है पर सचे देलनाल गुर्बानी दी शर्न फड़यां हार जायज ते जरूरी स्वाल दा ज्वाब ते शंक्यां दी नुविर्ती गुर्बानी विच्छों हुंदी रेंदी गुर्बानी दा निश्चे नाल पला फड़यां सिख आत्मिक मार्ग वेच दिन दूनी ते रात चोगणी तरकी करदा होया आपनी यात्रा सफल कर लें दे सत्गुरू जी ने आख्या सत्गुर्बचन बचन है सत्गुर पद्धर मुकत जनावैगो